प्रिये दोस्तों एस्टेचिंग एंड टेक्निकल चैनल में आप सबका स्वागत है आज के इस वीडियो में दो डिजाइन्स का मास्क बना कर दिखाएंगे बहुत ही आसान और सरल तरीके से चलें कटिन और एस्टेचिंग सुरू करते हैं सबसे पहले हम मास्क का कटिन करके दिखाएंगे तो यह 9x9 का होना चाहिए इसमें हम फ्यूजिंग भी रखे हैं इस तरीके से आप फोल्ड कर लें उसके बाद यहाँ बीच में सेंटर में हम नाप लेंगे जितना होगा उतना ही हम मार्क कर देंगे चारो तरफ से जब हम चारो तरफ से मार्क कर देंगे उतना तो यह बिलकुल गोल हो जाएगा इस तरीके से हम मार्क कर लेंगे उसके बाद हम इसको कटिन करेंगे अब हम इसको इसी तरीके से मार्क के हिसाब से कटिन कर लेंगे अब यह बिल्कुल गुल हो गया, अब इसको हम 4 भाग में डिवाइट कर लेंगे इसमें आप 2 मास्क तयार कर सकते हैं तो एक तो फेवरिक हो गया, कोटन है और यह जो है, यह फ्यूजिंग है फैवरिक वाले फ्यूजिंग है तो इसको हम क्या करेंगे? stitch करने के बाद, पलटने के बाद इसको हम press से चिवका देंगे, बिल्कुर fit हो जाएगा, तो इस तरीके से आप fusion को सिलाई लगा ले जो चिवकने वाला हिसा होगा वो उल्टे की तरफ से होगा तो इस तरीके से आप सिलाई लगा ले इस वीडियो में हम दो तरीके का marks बना कर दिखा रहे हैं आपको आपको जो अच्छा लगे, जो सरल लगे उसको बना सकते हैं ऐसे सरल इजी दोनों है आप जिसे चाहें बना सकते हैं तो इस तरीके से हम इसको पहले थोड़ा नाखुन से बैठा लेते हैं मार्जिन को और दोनों फेबरिक को हम उल्टे की तरफ से पैच कर लिएं इस तरीके से यहाँ पे हम कम से कम एक डेर सेंटीमिटर छोड़ देंगे पलटने के लिए और चारों तरफ से शिलाई लगा लेंगे इस तरीके से हमारे इस चैनल पे जूड़े रहने के लिए सश्क्राइब करें और शाथ में वेल आइकन को फ्रेश कर दें जिसे नई वीडियो आप तक असाने से पहुंच शके साथ में लाइक शेर भी कर दें प्लेज तो इस तरीके से हम स्टीच कर लिए अब इसको हम इसको थोड़ा सा हम क्या करेंगे थोड़ा सा उनी लगा कर इसको हम टाइट कर लेंगे इसलिए कि बाहर का हिस्षा जो है थोड़ा सा टाइट रहेगा तो बहुत बेटर होगा अच्छा होगा उसके बाद हम इसको प्लट लेंगे तो इस तरीके से आप मर्जिंग अगर जाता है तो थोड़ा वह जाड़ दें और यहां से हम इसको प्लट लेंगे इस तरीके से इसको प्लट लेंगे उसके बाद हम इसको एक किनारी पे शिलाई लगा लेंगे अगर शिलाई लगाना चाहते हैं तो लगा लें नहीं तो कोई आओ सकता भी ज़्यादा नहीं है हमारे इस चैनल पे पैंट शल्ट, बलाउज का डिजाइनिंग, कुर्ता, सल्वार, सूट, फ्राक हर चीज बनाकर और कटिन करके दिखाये जाते हैं इसको हम अच्छे से इस चरीके से बैठा लेंगे यहां कोई बैठाने का वशकता नहीं है, यहां तो हमें थोड़ा सा कटिन करके निकाल देना होगा जो हम फोल्ट करेंगे इसके लिए तो इस तरीके से आँ पछे से बैठा लें, उसके बाद एक लव की शिराई लगा लें इस तरीके से लव की सिलाई लगाने के बाद हम क्या करेंगे इसको प्रेस से इसको हम चिवकार लेंगे इसलिए कि एक तरफ में हमारा फ्यूजिंग लगा हुआ है फेबरीक वाले फ्यूजिंग लगा हुआ है तो इसको हम प्रेस से अच्छे से चिवकार लेंगे बहुत आच्छा marks बनेगा दस्तों और बिल्कुल सरत तरीका है इसको बनाने के लिए तो ये बन गया उसके बाद हम क्या करेंगे इसको हम press से इसको चिफका देंगे इस तरीके से इस तरीके से मच्छी से इसको press से बैठा लेंगे फ्यूजिंग को चिफ का लेंगे आप देख रहे होंगे कितना बेटर अच्छा दिख रहा होगा आपको और असान तरीका भी है ये बनाने का उसके बाद हम अब क्या करेंगे इसमें यहाँ पर हम फोल करेंगे जिसमें हमें लाश्टिक फिनिस करना होगा थोड़ा साम काटेंगे ज्यादा नहीं कटिन करेंगे यहाँ से और बिल्कुल पतला इसको मार्जिंग हम लेगते हुए यानि कि आप बिल्कुल लाश्टिक जो है बिल्कुल बारिक लगा सकते हैं जितना बारिक लगाएंगे उतना ही अच्छा होगा और जितना बारिक लाश्टिक लगाएंगे उतना ही बारिक फोल्ड करें उसको तो इस तरीके से हम फोल्ड कर लिए इसको अब इसमें हमें क्या देखना है कि लाश्टिक हमें कितना लगाना होगा तो यह a small size है इसमें हम अब लाश्टिक लगाएंगे 8 इंच तो इस तरीके से आप लाश्टी को कटिन कर ले 8 हिंज फे उसके बाद हम इस तरीके से उसको लाश्टी को डाल देंगे और लाश्टी को हम यहां जॉइंट कर लेंगे इस तरीके से तो लाश्टी को जॉइंट करने के बाद यह आपका मार्क्स त्यार हो गया उसके बाद हम दूसरा मार्क्स बना कर दिखाएंगे दूसरे तरीके से दूसरे डिजाइन में अभी एक लाश्टिक और डालने के बाद हम दूसरा आपको मार्क्स बना कर दिखा रहे हैं कटीन करके और लाश्टिक का जोएंट जो है उसको हम अंदर लाकर रख दिये ताकि बाहर जोएंट नहीं दिखेगा तो इस तरीके से आप जोएंट कर लें और उसका जो जोएंट है उसको अंदर जहां पर हम फोल्ड किये है वहां पर लाकर छुपा देंगे उसको इस तरीके से आप उसको लाश्टि को खीच लें आप देख रहे होंगे कितना अच्छा मार्क्स बन गया यह स्मॉल साइज है अब हम मेडियम साइज के लिए आपको खटिन करके और शिलाई करके दिखा रहे हैं तो सबसे पहले हम इसमें पेस्टिंग जो लगाए थे यानि कि फेबरिक वाले पेस्टिंग तो हम इसको पहले फ्यूज कर लिया हैं पेस्टिंग कर लिया हैं अब यह देखिए आप पौने तीन इंच चौड़ाई ले ले लेजिए और आठ इंच लंबाई ले लेजिए इस तरीके से, यहाँ पर थोड़ा round save कर ले, और इस तरीके से आप cut in कर ले, या तो चाहें तो paper को cut in करके फिर कर ले, और नहीं तो direct भी कर सकते हैं, तो इस तरीके से हम cut in कर लेते हैं paper के इसाब से, यह पहले समिशलिए cut in करके रखे हैं paper का, ताकि थोड़ा जल्दी आपको दिखा सके, ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं हो सके, यहां हम चटका इसलिए लगाए हैं कि joint जब हम करेंगे तो चटके से चटके मिलाएंगे उसका, यहां हम 6.5 इंच लेंगे, और यहां हम 3 इंच लेंगे, और इस तरीके से हम save कर लेंगे थोड़ा सा, और इस तरीके से हम cut in कर लेंगे बिलिए इसको, उसके बाद इसको भी हम cut in कर लेते हैं, अब इसका stitch कैसे करना है, आप इस वीडियो में अच्छे से देखें, यह भी design जो है, बहुत अच्छा है marks का, यहां फिर हम चटका लागा लेंगे, जो हम चटके से मिलाएंगे वहाँ भी, बहुत कम फेविरिक में यह बन जाता है marks, अब इसको हम joint कर लेते हैं, joint करते समय आप ध्यान दे कि margin ज्यादा ना दे इसमें, दो सुथ से कम हो जाए लेकिन ज्यादा नहीं होना चाहिए, अगर ज्यादा margin लेंगे तो आपका छोटा बड़ा हो सकता है, तो इस तरीकी से आप देखें, बिल्कुल बराबर होगा, छोटा बड़ा बिल्कुल नहीं होगा, इस तरीके से बन जाएगा marks इसका, दूसरे शायद के जोड़ लेते हैं, और जोएंट करते समय खास ध्यान दें कि जो सीधा फेवरिक है उसको हम उपर रखेंगे, इस तरीके से, अगर इसको हम नीचे रख देंगे तो जोएंट सही से नहीं कर पाएंगा, यहां भी हम margin को अच्छे से बैठा लेंगे, margin को हम लाएंगे, जो सीधा फेवरिक था उसके तरफ लाएंगे margin को, उससे क्या होगा कि अच्छे से बैठ जाएगा margin उसका, तो आप देख रहे होगे कितना अच्छा marks बन गया, अब इसको हम क्या करेंगे, किनारी जो है इसका हम पाइपीन से फिनिस करेंगे, उसके बाद हम इसके लाश्टिक लगाएंगे, तो यह medium size है, तो इसमें लाश्टिक हम कितना लगाएंगे, आप इस वीडियो को अच्छ में आ जाएगा, और बहुत सरल तरीका है यह मक्स बनाने का, इस तरीके से हम पाइपीन को कटिन कर लिए हैं, जोइन्ट कर लिए हैं, अब इसको हम पाइपीन को फिनिस करेंगे, तो पाइपीन फिनिस करते समय, यहाँ पे थोड़ा सम फोल्ड कर देंगे, ताकि उधर से ह महाँ पे पक्का हो जाएगा, हम वहाँ जोइन्ट नहीं करेंगे, और पाइपीन लगाते समय ध्यान दें, कि पाइपीन थोड़ा टाइट करके लगाएं, इसलिए कि जब किनारी को हम टाइट रखेंगे, तो चेहरे पे बहुत अच्छे से फिट हो जाएगा, बहुत अच पाइपीन को बढ़ा कर रखे हैं, ताकि मार्जिंग जोइन्ट को न दीखे, मार्जिंग अगर ज्यादा है तो आप जाड़ दें, जाड़ने एक बाद उसको फिनिश कर ले, पका कर ले पाइपीन को, अब इसको हम पका करके देखाते हैं आपको, उसके बाद हम इसमें ल इस तरीके से पाइप इन को फिनिश कर लें हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को फिलेश कर दें जिसे नई वीडियो आप तक असानी से पहुंश रके साथ में लाइक शेयर भी कर दें प्लेश तो इस तरीके से हम पाइपिन को फिनिस करेंगे, हमारे इस चैनल पे लेडिज और जैंस दोनों के लिए कपड़े बनाये जाते हैं, जैसे पैंट, सल्ट, कुर्ता, डिजाइनिंग का बलाउज, सलवार सूट, फ्राक, बच्चों की आइटम, यानि कि हर चीज, हर आइटम, कटिंग और एस्टे करेंगे, तो यहां भी हम लाश्टिक को 9 इंच पे कटिंग करेंगे, इसलिए कि इसका फिक्स मार्जों बनाये हैं, यह साइज बड़ा है, तो लाश्टिक हमें उतना ही रखना पड़ेगा, तो यह आपका मेडियम साइज में आ जाएगा, और पहले जो हम आपको बना कर द आये थे आपको, 8 इंच, तो उसको आप 9 इंच कर लिजे, इसी तरीके से सब चीज में जहां ग्रेडिंग कर लिजे, आप उसको बनाने के लिए, और जो small size हम बनाये थे, तो उसको हम 9 इंच पे कटिंग किये थे, गोल आई, तो आपको उसको 10 पे कर ले, 11 पे कर ले, इस त तो यहां हम इस तरीके से, जहां पे हमरा joint आ रहा है, सीधा फेबरी का, वहीं पे हम इसको attach कर देंगे, लाश्टी को इस तरीके से, आप देख सकते हैं, कितना बेहतरीन marks बन गया, तो marks इस तरीके से होना चाहिए, जो आपके चेहरे पे बिलकुल फिट बैठे, मास्क बना पूरा हुआ, वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और साथ में बेल आइकन को फ्रेश करते हैं, जिसे नई वीडियो आप तक असानी से पहुंश चकें, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, नमस्कार